हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Drishti IAS के Indepth प्रोग्राम में। मैं हूं केवल आपके सामने। समुद्री वर्षावन यानी कि कोरल रीफ, जिसका संबंध इस पर्यावरण से बहुत ही स्पष्ट तरीके से जुड़ा हुआ है, इस पर्यावरण के लिए इतना ही महत्वपूर्ण है जितना हमारे लिए यह पर्यावरण बेहतर तरीके से होना महत्वपूर्ण है। इस वजह से आज की यह खबर हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है। इस पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। आखिर खबर क्या है? खबर यही है, खबर यह है कि जो कोरल रीफ है, स्पेशली कौन सा coral reef? Great barrier reef. यह ग्रेट बैरियर रीफ, इसके बारे में कहा जा रहा है कि यह खतरे में है। काफी सालों से कहा जा रहा है कि यह खतरे में है, लेकिन जिस स्थान पर है, जहां की सरकार इसका संरक्षण करना चाहती है, करने में लगी भी हुई है, वह यह मान नहीं रही है कि यह खतरे की सूची में आना चाहिए। तो आखिर क्या बात है, क्या इशू है, इसको जानेंगे, इसको समझेंगे और इसी के साथ में हम यह भी देखेंगे कि आखिर कोरल रीफ क्या है और इससे जुड़े हुए जो अन्य आयाम हैं वह भी जानेंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हम क्या-क्या आज पढ़ने वाले हैं और उसके भी पहले हम देखेंगे कि खबर क्या थी। तो खबर यह थी इंडियन एक्सप्रेस में कि the Great Barrier Reef is in danger, Australia pushes back, यानी कि Australia यह बात मान नहीं रहा है। तो दरअसल हुआ यह है कि यूनेस्को ने, जो संयुक्त राष्ट्र के अंतर्गत ही एक संगठन है, उसने यह कहा है कि, यानी कि उसके एक पैनल ने यह सिफारिश की है कि यह जो ग्रेट बैरियर रीफ है इसे कहां रखना चाहिए? इंडेंजर्ड लिस्ट में रखना चाहिए। किसकी इंडेंजर्ड लिस्ट में? World Heritage की इंडेंजर लिस्ट में रखना चाहिए। तो आखिर ऐसा क्यों कह रहा है, उसके पीछे हम जानेंगे क्या वजह है। सीधी सी बात है, यह बात कई सालों से चल रही है कि यह जो ग्रेट बैरियर रीफ है यह नष्ट होता जा रहा, नुकसान होता जा रहा, काफी नुकसान हो चुका है और आने वाले समय में, यानी कि कहा जाता है कि वर्ष 2050 तक पूरा नष्ट हो जाएगा। और कुछ आकलन, कुछ अध्ययन के बाद ही इस पैनल ने यह बात कही कि इसे World Heritage की इंडेंजर लिस्ट में शामिल कर लेना चाहिए, लेकिन Australia यह मान नहीं रही है। तो आखिर ऐसा क्या है रीजन, इसको हम देखेंगे, समझेंगे। मुख्य बात यही है, Australia की तरफ से यही कहा जा रहा है कि सिर्फ हमारे यहां की यह जो यानी कि ग्रेट बैरियर रीफ है, सिर्फ यही खतरे में नहीं है, जहां भी कोरल रीफ हैं पूरी दुनिया में, वे सारी की सारी खतरे में हैं। तो किसी एक को हम कैसे इंडेंजर लिस्ट में रखें, सबको ही रखना चाहिए। और ऐसा नहीं कि सरकार यानी कि Australia की सरकार इसे बचाने के प्रयास में नहीं लगी हुई है, क्योंकि उसकी अर्थव्यवस्था में एक बहुत बड़ा योगदान इस ग्रेट बैरियर रीफ का भी है, तो उसकी तरफ से प्रयास किए ही जा रहे हैं। लेकिन अब चूंकि ये एक प्रकार का इशू यह जो खड़ा हुआ है, इसलिए हम जानना जरूरी हो जाता है कि क्या-क्या जरूरी बातें हैं।
एक कोरल रीफ के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले हम देखेंगे कि आखिर चर्चा में क्यों है, तो यह मैं आपको बता ही चुका हूं। उसके बाद कोरल रीफ क्या होता है, कहां पर पाया जाता है और वह निर्माण किस प्रकार से होगा और क्यों होगा, इसके पीछे की जो कंडीशन होती है वह जानेंगे, उसका वितरण देखेंगे। उसके बाद हम जानेंगे ग्रेट बैरियर रीफ, आखिर यह ग्रेट बैरियर रीफ कहां पर है, कहां पर इसकी एकदम स्पष्ट अवस्थिति है, कहां पर यह कितने आकार पर है और उसके बाद इसकी खासियत क्या है, इसको जानते हुए इसकी उपयोगिता यानी कि यह किस प्रकार से ना सिर्फ ग्रेट बैरियर रीफ, जितने भी कोरल रीफ हैं वो किस प्रकार से हमारे लिए उपयोगी हो सकते हैं। उसके अलावा क्या खतरे हैं, इनके नष्ट होने के पीछे के कारणों को समझेंगे कि वे कौन से कारण हैं जिनसे ये प्रभावित हो रहे हैं। उसके अलावा एक शब्द है कोरल ब्लीचिंग, जो आप बार-बार सुनते रहे होंगे, इसे भी जानना जरूरी हो जाता है, इस टॉपिक से जुड़ा हुआ है। उसके बाद हम यह जानेंगे कि इसे, इस प्रवाल के विनाश को, प्रवाल भित्ति के विनाश को, यानी कि जिसे हम समुद्री वर्षा वन कहते हैं, जिसे हम कोरल रीफ कहते हैं, इसके विनाश को हम किस प्रकार से रोक सकते हैं। उसके बाद अंत में एक अभ्यास प्रश्न जो आपकी तैयारी को और बेहतर करेगा। तो सबसे पहले चूंकि मैंने आपसे बात की थी कि चर्चा में क्यों है, तो यही रीजन था कि सहयोगी संस्था जो यूनेस्को है, किसकी, यूनाइटेड नेशन की, उसके पैनल ने सिफारिश की और सिफारिश यही थी कि विश्व विरासत स्थल की डेंजर लिस्ट में शामिल कर लिया जाए, किसे, ग्रेट बैरियर रीफ को। अब बात आती है कि आखिर हम सबसे पहले शुरुआत कहां से करें। शुरुआत करेंगे कोरल रीफ को जानने से। तो कोरल रीफ क्या है? प्रवाल भित्तियां, या उसे हम क्या कहते हैं, मूंगे की चट्टानें। अब यह किस प्रकार से बनती है? यह बनती है, एक जीव है समुद्र के भीतर, प्रवाल जीव उसे कहा जाता है, उसका एक नाम भी है, वह जो है छोड़ता है कैल्शियम कार्बोनेट। तो कैल्शियम कार्बोनेट से ही यह बनता है प्रवाल भित्तियां। तो यह कैल्शियम कार्बोनेट जो छोड़ने वाला जीव है, एक प्रकार से कैल्शियम कार्बोनेट मतलब चूना प्रधान जीव हो गया जो कैल्शियम कार्बोनेट छोड़ रहा है। इस जीव का नाम क्या है? सिलेंट्रेटा पोलिप्स। नाम याद रखिएगा, सिलेंट्रेटा पोलिप्स, इस नाम से जुड़ा हुआ सवाल आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद इन्हीं प्रवालों की सतह के अंदर रंगीन शैवाल होती है, वही रंगीन शैवाल जिससे प्रवाल रंगीन लगता है, नहीं तो प्रवाल का रंग तो कैल्शियम कार्बोनेट यानी कि सफेद रंग का है। तो वह रंगीन शैवाल नाम क्या है? जूजैंथिली। सामान्यतः आप नीले रंग की देखते होंगे, अन्य रंगों की भी शैवाल दिखाई देती है, जिससे कि यह प्रवाल भित्ति एक रंगीन यानी कि बहुत ही सुंदर दिखाई देती है। समुद्री वर्षावन कहा जाता है, जैसा कि मैंने आपसे बताया, इसकी फोटो आपको मैंने शुरू में दिखाई भी थी, आप यह देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है।
अब बात आती है कि हम जाने कि यह कहां पर है और कितने तापमान में रहता है या बनता है। तो तापमान इसका जहां पर समुद्र में 20 से 30 डिग्री सेल्सियस होगा वहीं पे, और 20 से 30 डिग्री सेल्सियस मतलब उष्ण कटिबंधी या उपोष्ण कटिबंधी जो समुद्र के स्थल है वहां पर यह बनेगा। और यह जो है समुद्र का जो तट है, यानी कि समुद्र तट से थोड़ी दूरी पर बनता है। और जिस वजह से होता क्या है कि मान लीजिए कि यहां पर समुद्र है और यहां पर तट है और यहां कहीं पर सब बन गया, तो बीच में एक जगह रहेगी जहां समुद्र का पानी रहेगा, जो कि समुद्र से अपने आप को वह स्थान अलग करेगा जिसमें समुद्र का पानी रहेगा और वो तट से भी जुड़ा रहेगा और समुद्र से भी, तो इसे हम क्या कहेंगे, लैगून कहेंगे। तो वही बात आप याद रखिएगा कि छिछले लैगून बन जाते हैं जब समुद्र तट से थोड़ी दूरी पर यह रहेगा कोरल रीफ, तो बीच में जो जगह बचेगी जहां पानी आएगा वही लैगून कहलाएगा। अब देखिए यहां पर और मुख्य बात कि कम गहराई पर पाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि ज्यादा गहराई पर जाएंगे तो सूर्य की रोशनी नहीं पड़ेगी और सूर्य का प्रकाश इनके लिए बहुत ही जरूरी होता है। ऑक्सीजन की भी आपूर्ति होनी इनके लिए जरूरी होती है, तभी इनका विकास अच्छे से होता है। साथ में यह भी याद रखिएगा, अगर जल गंदा है या तो उसमें अवसाद है तो फिर वहां पर भी इनके विकास में दिक्कत हो सकती है। कहीं पर मान लीजिए ऊपर कोई परत जम गई तो सूर्य का प्रकाश नीचे नहीं गया, जल गंदा है, ऑक्सीजन की कमी हो गई, तो उसकी वजह से भी ये नष्ट होंगे और इनका निर्माण नहीं होगा। तो जैसा कि मैंने इनका नाम बताया था कोरल पॉलिप्स, क्या नाम था उसका पूरा पूरा नाम? सिलेंट्रेटा पॉलिप्स, याद रखिएगा, ठीक है। अब आगे देखिए, कैल्शियम कार्बोनेट जो होता है, इनके अस्थि पंजर जो होते हैं वही होता है कैल्शियम कार्बोनेट और उसी से यह बनता है। अब बात आती है कि इन जीवों के, यानी कि इस कोरल रीफ का जो इन जीवों से बना है उसका वितरण कहां कहां पर है। तो इसका वितरण आप देख सकते हैं कि सबसे ज्यादा हिंद प्रशांत क्षेत्र में है। उसके बाद बात करें तो भूमध्य रेखा के 30 डिग्री तक के क्षेत्र में आप देख सकते हैं। अगर यह इक्वेटर है यानी कि भूमध्य रेखा है तो इसके 20-30 डिग्री यहां और 20-30 डिग्री यहां, इस क्षेत्र पर आपको मुख्य रूप से दिखाई देगा कोरल रीफ, समुद्र में दिखाई देगा, जल में, थल में नहीं। अब बात आपको याद रखनी है कि इसके बाद 30% हिस्सा कहां पर आपको दिखाई दे रहा है सबसे ज्यादा, दक्षिण पूर्वी एशिया क्षेत्र में दिखाई दे रहा है। और यहां पर दक्षिण फिलीपींस से पूर्वी इंडोनेशिया और पश्चिमी न्यूगिनी तक ये पाए जाते हैं। और सिर्फ यहां तक नहीं, इसके बाद ये पाए जाते हैं प्रशांत महासागर में।
Micronesia, Vanuatu, Papua New Guinea में भी पाए जाते हैं और साथ में Australia के पूर्वी तट पर ग्रेट बैरियर रीफ दुनिया की सबसे बड़ी और प्रमुख अवरोधक प्रवाल भित्ति है। याद रखिएगा, ग्रेट बैरियर रीफ दुनिया की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति है। इस बात को बार बार बोल रहा हूं क्योंकि इससे प्रश्न आता रहता है। अब आप देखिए, भारतीय समुद्री क्षेत्र में मन्नार की खाड़ी, लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार आदि द्वीप भी प्रवालों से ही निर्मित हैं। यानी कि जिस जीव की हम बात कर रहे थे, जिस शैवाल की बात हम कर रहे थे, उन्हीं जीव और शैवालों से मिलकर जो प्रवाल भित्ति आपको दिखाई देती है, जिसके बारे में अभी तक हमने बात की, भारत का अंडमान निकोबार, मन्नार की खाड़ी, लक्षद्वीप, वहां पर यह है, उसी से ये बने हुए हैं। अब बात आती है लाल सागर और फारस की खाड़ी में, तो यहां पर भी आपको देखने को मिल जाएंगी प्रवाल भित्तियां। लेकिन एक बात आपको मैंने बताया कि रंगीन यहां पर जो शैवाल होती है, जूजेंथली जो शैवाल होती है, उसकी वजह से ये रंगीन दिखाई देते हैं। रंग कोई भी हो सकता है, जैसे ग्रेट बैरियर रीफ का रंग क्या है, आपको नीला दिखाई देता है। आगे देखिए, ग्रेट बैरियर रीफ मुख्य रूप से इसका जो आकार है तीन लाख अड़तालीस हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र ऐसा है जिसे कि यूनेस्को ने विश्व विरासत के रूप में स्वीकार किया है। एक ऐसा क्षेत्र है जो कि विश्व विरासत के रूप में है, उसका आकार कितना है, तीन लाख अड़तालीस हजार वर्ग किलोमीटर। ठीक है, इसी को शॉर्ट में हमने क्या लिख दिया, GBR, great barrier reef. Australia के तट पर है। Australia में भी मुख्य क्षेत्र कौन सा है, क्वींसलैंड। क्वींसलैंड से जुड़ा हुआ है, यानी कि क्वींसलैंड जो है वो तटीय क्षेत्र है Australia का, और वहीं पे उसके आगे यह ग्रेट बैरियर रीफ है। और आपको यह याद होना चाहिए कि यह जो Australia के तट पे है तो किस दिशा में है, उत्तर पूर्व में है। ठीक है, अब आगे देखिए, 1981 में विश्व विरासत के रूप में इस जगह को चुना गया, इस स्थान को, इस ग्रेट बैरियर रीफ को शामिल किया गया। अब यहां पर देखिए 2900 से भी अधिक चट्टाने और 900 द्वीप यहां पर मौजूद हैं इसी ग्रेट बैरियर रीफ में। यहां पर 400 विभिन्न प्रकार के प्रवाल, 400 से भी अधिक होंगे, 1500 से भी अधिक यहां पर मछलियों की प्रजाति है। उसके अलावा 4000 प्रकार के मोलस्क यानी कि समुद्री घोंघे या अन्य इस प्रकार के जो जीव होते हैं वो कुल मिला के होते हैं। अब देखिए, दुनिया का सबसे बड़ा जैव विविधता हॉटस्पॉट वाला जो क्षेत्र है उनमें से एक यह है, और यह अपने आप में कार्बन सिंक का काम करता है, यानी कि वातावरण में मौजूद जो कार्बन है उसे स्टॉक करने का काम भी यह करता है। तो इस वजह से यह हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण हो जाता है आप समझ सकते हैं। साथ में Australia के लिए GBR अर्थव्यवस्था में एक महत्वपूर्ण योगदानकर्ता के रूप में भी है। जैसा कि मैंने आपसे बताया था, टूरिज्म के लिए यहाँ पर लोग आते हैं, देखते हैं, काफी पैसे खर्च करते हैं और दुनिया भर के लोग इस जगह पर आते हैं। इसके अलावा आप इस मैप में देखें तो यहाँ पर आपको ये जो लाल रंग से यह क्षेत्र दिखाई दे रहा है, यह समुद्र तट का क्षेत्र है और यहाँ पर यह क्वींसलैंड है। यह वो क्षेत्र है जो कि यूनेस्को के द्वारा विश्व विरासत के रूप में स्वीकार किया गया है। कब किया गया है? याद रखिएगा वर्ष 1981 को किया गया है। ठीक है, आप इस मैप में भी देख सकते हैं, यहाँ पर ये क्वींसलैंड है और इसके अलावा यह जो आप नीले रंग से देख रहे हैं यह वही क्षेत्र है जिसके बारे में हमने आपसे कहा विश्व विरासत के रूप में इसे स्वीकार किया गया है। अब आप देखिए यहाँ पर इसकी उपयोगिता क्या है। एक तो सबसे बड़ी उपयोगिता यही है कि पारिस्थितिकी तंत्र जो है यह अपने आप में सबसे समृद्ध पारिस्थितिकी तंत्र में से एक है। उसके अलावा अनेक प्रकार के जीव एवं वनस्पतियों का आश्रय स्थल यहाँ पर होता है। इसका मतलब कि कई तरह के जीव और यहाँ पर वनस्पति आपको देखने को मिल जाएँगे, यानी कि जैव विविधता भी आपको पर्याप्त देखने को मिलेगी। यहाँ पर बहुत सारी औषधियों के लिए भी आपको चीजें मिल जाएँगी। इस वजह से, यानी कि कोरल की वजह से दर्द रोधी दवाओं का निर्माण होता है। इसके अलावा शुगर, शुगर के अलावा पाइल्स, पाइल्स के अलावा यूरिनल से संबंधित जितनी भी बीमारियाँ हैं उनसे जुड़ी हुई दवाइयों का निर्माण भी कोरल के द्वारा होता है। Australia में, जैसे कि आपसे मैंने पहले ही बताया था, वहां की अर्थव्यवस्था में इसका महत्वपूर्ण योगदान है। तो अभी लॉकडाउन के पहले की बात करें तो 6.4 अरब डॉलर यानी कि करीब बयालीस हजार करोड़ रुपए की आय इस कोरल रीफ की वजह से होती है। ये लॉकडाउन के जस्ट पहले की बात है। लॉकडाउन के दौरान यह प्रभावित हुआ था, लेकिन अब लॉकडाउन के बाद यानी कोरोना के बाद फिर से यही आपको आंकड़े देखने को मिल जाएँगे। अब आगे देखिए, यहाँ पर खतरों की बात करें, आखिर इनके विनाश के पीछे खतरे क्या-क्या हो सकते हैं। खतरा हो सकता है जलवायु परिवर्तन। अगर तापमान बढ़ेगा, जैसे ही तापमान बढ़ता है ये जो है नष्ट होना शुरू हो जाते हैं। इनमें तनाव की स्थिति उत्पन्न होती है, जिससे एक प्रक्रिया होती है, उस प्रक्रिया के बारे में हम विस्तार से भी चर्चा करेंगे। प्रदूषण होगा तो भी यही होगा, ऑक्सीजन की समस्या हो सकती है या तो प्रकाश की समस्या हो सकती है। एक तारा मछली, स्टारफिश जिसे हम कह सकते हैं, क्राउन ऑफ थॉर्नस, ठीक है, यह भी नुकसान पहुंचाती है। मछली पालन, जो हम मछली पकड़ने का जो तरीका है उससे भी वहां पर नुकसान पहुँचता है, उससे भी वहां की पारिस्थितिकी खराब होती है। उसके अलावा शिपिंग दुर्घटनाएँ, उसके अलावा तेल रिसाव, तेल रिसाव होने से भी ऑक्सीजन की समस्या, प्रकाश की समस्या, उसके अलावा उष्ण कटिबंधीय चक्रवात जो होते हैं वे भी इसे काफी प्रभावित करते हैं। ग्रेट बैरियर रीफ की बात यहाँ पर हो रही है। अब यहाँ पर देखना होगा एक शब्द जिसके बारे में आपने कई बार सुना होगा, क्योंकि यह कोरल रीफ जहाँ जहाँ आप सुनेंगे वहाँ पर यह शब्द भी सुनेंगे। शब्द का नाम है कोरल ब्लीचिंग। इसी को हम क्या कहते हैं? प्रवाल विरंजन, ठीक है। अब यह प्रवाल विरंजन क्या है? जैसे कि आपसे मैंने बताया कि तापमान, जितना तापमान उन्हें चाहिए 20 से 30 डिग्री सेल्सियस, प्रकाश या पोषण किसी भी प्रकार का अगर उसमें परिवर्तन होगा तो वह परिवर्तन होने से प्रवालों पर एक तनाव बनेगा। उस तनाव की वजह से वे क्या करेंगे, अपने ऊतकों में निवास करने वाले कौन से एक शैवाल थे जिसका हमने नाम लिया था, जूजैंथिली को निष्कासित कर देंगे, खुद से अलग कर देंगे। जैसे ही ये ऐसा करेंगे तो वह जो प्रवाल है, आपको मैंने बताया था किससे बनता है, कैल्शियम कार्बोनेट से, वह अपने रंग सफेद रंग में परिवर्तित हो जाएगा क्योंकि शैवाल को वह स्वयं से अलग कर देगा। इससे ऐसा नहीं है कि ऐसा होते ही, यानी कि प्रवाल विरंजन हुआ, यानी कोरल ब्लीचिंग हुई तो सीधे प्रवाल नष्ट हो जाएँगे, ऐसा नहीं होगा। कोरल रीफ सीधे नष्ट नहीं होंगे, इनका जो विकास हो रहा था, इनका जो निर्माण हो रहा था, उसकी प्रक्रिया बाधित होगी और जब बहुत ज्यादा मात्रा में कोरल ब्लीचिंग होती जाएगी तो इनकी नष्ट होने की भी एक प्रक्रिया धीरे-धीरे शुरू हो जाती है और इसे पुरानी स्थिति में लाना काफी मुश्किल हो जाता है। यानी कि अगर कोरल ब्लीचिंग ज्यादा होगी तो ये अपने आप को संभाल नहीं पाएँगे और नष्ट होते जाएँगे। इसका मतलब यह हुआ कि थोड़ी बहुत कोरल ब्लीचिंग अगर हो तो उससे समस्या नहीं है, लेकिन कहीं ज्यादा मात्रा में कोरल ब्लीचिंग होगी तो समस्या होगी। और हो यही रहा है, कोरल ब्लीचिंग की जो सीमा है बहुत ज्यादा हो गई है, वह एक सीमा से ज्यादा हो चुकी है, जिसकी वजह से ये नष्ट होते जा रहे हैं। और इसीलिए अनुमान लगाया जा रहा है वैज्ञानिकों के द्वारा कि वर्ष 2050 तक नष्ट होने की संभावना है ग्रेट बैरियर रीफ की पूरी तरह से। लेकिन इसके लिए आखिर कुछ तो करना ही होगा, बिल्कुल करना होगा। कुछ उपाय हैं, जैसे पानी का तापमान बढ़ता जा रहा है, जलवायु परिवर्तन की वजह से जो वैश्विक तापमान बढ़ रहा है उसकी वजह से पानी का तापमान भी बढ़ रहा है। तो हमें हर तरफ से ध्यान देना होगा, हमें ध्यान देना होगा वैश्विक तापमान को हम क्या करें, पूरे औद्योगिक काल से 2 डिग्री तक सीमित कर लें। जैसा कि पहले भी ये लक्ष्य हम लेके चल रहे हैं, ना सिर्फ इसके लिए, अलग से हमारा लक्ष्य इसके लिए चल ही रहा है कि हम पूर्व औद्योगिक काल से 2 डिग्री तक अपने तापमान, वैश्विक तापमान को लेकर जाएँ। उसके अलावा वहन क्षमता के अनुकूल ही पर्यटन एवं मत्स्य पालन वहाँ पर उस क्षेत्र में किया जा सके। पता चलेगा कि वहाँ जो आप पैसा कमाने के लिए पर्यटन को बढ़ावा दे रही है Australia की सरकार, उसकी वजह से ही उसका नुकसान होना चालू हो जाए, उस कोरल रीफ को नुकसान होने लगे। उसके अलावा जो मत्स्यन होता है उसको बढ़ावा ना दिया जाए बहुत ज्यादा, एक सीमा से ज्यादा नहीं देना चाहिए, उससे भी तो प्रभावित हो रहा है। उसके अलावा जो उर्वरक हो गए, कीटनाशक हो गए, खरपतवार नाशक हो गए, इनके उपयोग को भी कम करना होगा, क्योंकि जब ये उस जगह पर पहुंचेंगे, इनकी कोई मात्रा वहाँ पर पहुंचेगी तो वह नुकसान पहुंचाएगी जल के माध्यम से कोरल रीफ को। यानी कि यहाँ पर किसकी बात हो रही है, ग्रेट बैरियर रीफ की बात हो रही है। अब देखिए यहाँ पर जो खतरनाक औद्योगिक अपशिष्ट होता है, अगर उसे ट्रीट किए बिना हम पानी में भेज देंगे, उसकी वजह से भी इनको नुकसान होगा। इसका मतलब है कि वाटर ट्रीटमेंट होना बहुत जरूरी है। उसके साथ ही आप देखिए तो जहां तक संभव हो अगर जल प्रदूषण किसी भी वजह से हो सकता है तो ना किया जाए, किसी भी प्रकार का तेल का रिसाव वहां पर नहीं होना चाहिए। इसी प्रकार से वे सारी चीजें जो कि हमारे पर्यावरण को, हमारे वातावरण को बेहतर बनाती है, वे सारी चीजें करनी जरूरी होंगी इस कोरल रीफ को बचाने के लिए, इस ग्रेट बैरियर रीफ को बचाने के लिए। यानी कि जिस प्रकार से हमें हर उस चीज की केयर करने की आवश्यकता है जो कि इस धरती पर जीवन से जुड़ी हुई है, उसी प्रकार से यह भी जीवन से जुड़ा हुआ है, इसे भी बचाने की आवश्यकता है। और सीधी सी बात है कि Australia की सरकार ने सीधे-सीधे यह नहीं कहा है कि वह इसको डेंजर की श्रेणी में नहीं मानती है, वह मानती है कि खतरा मौजूद है और उसके लिए प्रयासरत है। बस उसका कहना सिर्फ इतना था कि दुनिया में अन्य जगह भी कोरल रीफ मौजूद हैं, तो ना सिर्फ यह जगह खतरे में है, यह कोरल रीफ, यह ग्रेट बैरियर रीफ खतरे में है, जितनी भी कोरल रीफ हर जगह पर है सारी की सारी खतरे पे हैं, इस वजह से इस लिस्ट में डालने की जरूरत नहीं है। तो मुख्य बात यही थी कि हम अब कोरल रीफ के बारे में बहुत सारी चीजों को जान चुके हैं। यह जानना जरूरी था क्योंकि यह चर्चा में था। अब एक अभ्यास प्रश्न, अभ्यास प्रश्न जो है वह मैं आपसे मौखिक रूप से पूछूंगा, आपको मुझे बताना होगा कि ग्रेट बैरियर रीफ कहां पर स्थित है। Australia के उत्तर पूर्व में, Australia के उत्तर पश्चिम में, Australia के दक्षिण पूर्व में, Australia के दक्षिण पश्चिम में। अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। आप कमेंट करते हैं तो हमें अच्छा लगता है। जल्दी मिलते हैं किसी और टॉपिक के साथ में, किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहें। धन्यवाद।